नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं Shakul Bhalla, आप सबका दोस्त, आपका सहयोगी, आज आपके सामने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने आया हूँ। और मैं जब भी एक्चुअली व्हाट्सअप खोलता हूँ, आप लोगों ने मेरे को टैग करा होता है, काफ़ी सारे केसेस देखता हूँ, बड़ा अजीब सा लगता है। तो मैंने कहा चलो एक इसके बारे में एक आपसे एक साझी राय करने के लिए एक वीडियो ही बना दी जाए। दोस्तों अभी हाल फिलहाल में जो करंट टॉपिक्स व्हाट्सअप वगैरह में चलते रहते हैं वो ये हैं कि अभी पीछे ही हाल फिलहाल में देखा गया कि कहीं से डॉग, किसी शेल्टर में डॉग डेड हो गए, कहीं पे डॉग भाग जाते हैं, और कहीं पे आप देखिए कि शेल्टर ओनर ही डॉक्टर भी बना हुआ है, पैरावेट भी बना हुआ है, सब कुछ बना हुआ है, लेग्स वगैरह तक खुद एम्प्यूटेट कर देता है, डॉक्टर की मतलब ज़रूरत ही नहीं है। वो भी केस आप सबको याद होंगे। उसके पहले काफ़ी सारे रेड जब मतलब ऐसे ही शेल्टर्स पे की गई तो वहाँ पर मरे हुए डॉग्स मतलब कि बॉडीज़ वो प्राप्त हुई और फिर हमारे सीनियर्स ने काफ़ी उसके खिलाफ एक्शन भी लिया। तो ये ये चीज़ बार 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 लगातार लगातार जो ये आई जा रही है, ये क्यों आ रही है आखिर, इसी बारे में मैं चर्चा करना चाह रहा था। देखिए दोस्तों, छोटे लालच में कह लीजिए या ये कह लीजिए कि मतलब ना करने की इच्छा होने के कारण कुछ वॉलंटियर्स या कुछ लोग जो होते हैं, कभी कोई डॉग रोड पे मिलता है या कोई मतलब इस तरह से अगर मतलब बीमार होता है, कुछ भी होता है, उसको उठा के सीधा वो कोशिश करते हैं कि हम कहीं पे भेज दें भाई। मगर ये चीज़ दोस्तों बहुत गलत चीज़ है। 98 पॉइंट मतलब आप ये कह लीजिए 98% ही मान लीजिए, 98% डिजीज़ ऐसी होती हैं जो आप ऑन स्पॉट ट्रीटमेंट से ठीक कर सकते हैं। अगर आपके बस का ना हो, किसी डॉक्टर के पास ले जाएं, प्रॉपर डॉक्टर जो क्लिनिक वाला होता है, जो मतलब अपना क्लिनिक मेंटेन कर रहा है, प्रॉपर वेट है, उसके पास ले जाइए, उससे ट्रीटमेंट कराइए। और अगर उसकी कुछ दिनों की रखने की समस्या है तो कई कई डॉक्टर्स ऐसे भी होते हैं जो फॉस्टर उपलब्ध कराते हैं, कई मतलब मतलब ऐसी प्रैक्टिस कर रहे हैं जो अपने पास फॉस्टर करके, मेडिकल फॉस्टर करके उसको आपके डॉग को ठीक करके रिलीज़ करते हैं, उसकी सहायता ले सकते हैं आप। मगर बार बार लगातार ऐसी दिक्कतें आ रही हैं और फिर भी मतलब उसी जगह पे आप मतलब ऐसी जगहों पे ही आप अपने डॉग्स भेजे जा रहे हैं, भेजे जा रहे हैं, और फिर आके बाद में जब आपकी सुनवाई नहीं होती, शेल्टर सुनते नहीं है, तब आप आके ग्रुप्स में और इधर उधर जो है वो बात करनी शुरू करते हैं। तो आखिर नॉर्मल सी बात है कि आप उस चीज़ का क्योर क्यों नहीं ढूंढते, आप उस चीज़ को अवॉइड क्यों नहीं करते जब आपके साथ ऐसी दिक्कतें बार बार आ रही हैं। और ऐसा भी देखा जाता है कि भाई कई शेल्टर ओनर्स की तरफ से जो है वो पूरी तरह से कोऑपरेट नहीं किया जाता, जिस वजह से फ्रस्ट्रेशन के कारण वॉलंटियर्स को आके जो है वो अपनी बात आप सबके आगे व्हाट्सअप में या कहीं पे भी रखनी पड़ती है। दोस्तों सबसे अच्छी बात यही होगी, जैसे आपकी अपनी फीलिंग्स होती है ना, आपके मन में आपकी प्रति एक भावना होती है आपके मतलब कि भाई जैसे एक मैं इंसान हूँ, दूसरे इंसान की तबीयत ख़राब है तो उसको हॉस्पिटल में ले जाएंगे और उसको फिर रिलीज़ कराएंगे। तो ऐसी ही भावना जो है वो डॉग के बारे में भी आप सोचिए। डॉग भी एक मतलब एक उसका भी एक मन है, उस हमारे ह्यूमन राइट्स हैं तो डॉग्स के राइट कुछ नहीं है, उसको भी तो एक ह्यूमन की तरह ट्रीट कीजिए। अगर वो कहीं पे शेल्टर में जा रहा है तो कई कई जगह तो ऐसा होता है कि उसको वापस ही नहीं लाते।
जो वॉलंटियर्स उसको भेजते हैं। तो ये बड़ी अजीब बात है। वो बेचारा परमानेंट गया और फिर वो डेड होकर ही बाहर निकलता है। तो ये बड़ी अजीब मतलब एक स्थिति है और ऐसी स्थिति बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और अभी पीछे तो ऐसे भी केसेस आए कई जगह पे जहाँ पर जहाँ पर कि मतलब शेल्टर्स में जो डॉग जाते हैं तो वापस लेने में बड़ी दिक्कत आ जाती है। तो ऐसा आखिर क्यों होता है, ये स्थितियाँ क्यों उत्पन्न होती है, ये बात थोड़ी सोचने की है। और जहाँ तक मैं आपको सबको मतलब कहना चाहता हूँ, देखिए जितने भी ये बड़े बड़े जो मतलब एनिमल हेटर्स होते हैं या जो लोग पसंद नहीं करते, उनकी यही सोच होती है कि भाई डॉग हमारे सामने नहीं चाहिए, हमें इधर उधर करना है। तो अगर आप अपनी सोच इस इनके साथ मिला लेंगे तो आप में और इनमें फ़र्क क्या रह जाएगा। डॉग को उसकी जगह पर रख के ट्रीट कीजिए, ऑन स्पॉट ट्रीटमेंट कीजिए जितना हो सके मैक्सिमम। उसके बाद किसी प्रॉपर डॉक्टर की सेवाएँ लीजिए, फॉस्टर करवाइए। कई कई शेल्टर्स और कई कई जगह तो ऐसी हैं जो धड़ल्ले से खुले ही जा रही हैं, खुली ही जा रही हैं, खुद ही पैरावेट है, खुद ही डॉक्टर है, सब कुछ खुद ही है, कोई पूछने वाला नहीं है। और आए दिन आप जरा एक मतलब एक जनरल अगर आप इंक्वायरी करें तो आपको हैरानी होगी कि दिल्ली में और एनसीआर में कितने शेल्टर्स खुल गए हैं। जिसको भी मतलब आता है वो फॉस्टर या शेल्टर खोल के बैठ जाता है, आप ये लगाइए। तो जब ये स्थिति इतनी धड़ल्ले से चल रही है और आप वॉलंटियर्स के सहयोग से, आपके पैसे से ही ये सब चीज़ें चल रही हैं और फिर बाद में दिक्कतें भी आपके साथ आती हैं। तो दोस्तों अच्छी जगह को जो है मतलब आप चुनिए, अच्छा काम कीजिए, बेचारे डॉग्स के साथ क्रुएल्टी मत कीजिए। अगर आप उनको प्यार करते हो, थोड़ा सा आप में मतलब भाव है ऐसा कि वो ठीक हो जाए तो ऑन स्पॉट ट्रीटमेंट पे फोकस कीजिए। बार बार कह रहा हूँ, मेडिकल फॉस्टर कीजिए प्रॉपर डॉक्टर के साथ, ताकि वो बेचारा ठीक होके कम से कम वापस तो आए। ऐसा ना हो कि भाई गया तो बस चला ही गया, ऐसा ना हो, क्योंकि जब वो चला ही जाएगा तो आप फिर ढूंढोगे किसको, मतलब आप प्यार किसको करोगे, आप सेवा किसकी करोगे। आशा करता हूँ दोस्तों मेरा पॉइंट आप सबको क्लियर हो गया होगा। और कभी भी कोई ऐसी बात आती है, फर्स्ट आप शेल्टर से संपर्क कीजिए। अगर वो सहयोग नहीं करता तो आपका फंडामेंटल राइट है कि आप आके अपने सीनियर्स को बताएं, सीनियर्स सीनियर से पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। फिर भी कोई बात होती है तो एटलीस्ट अपने एनिमल लवर्स जगह जहाँ पे हैं वो सबसे आप शेयर कीजिए, व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए, सब जगह शेयर कीजिए ये बात, इसमें कोई बुराई नहीं है दोस्तों। अगर आप शेयर करेंगे तभी तो दो लोगों को पता चलेगा, वो भी सतर्क होंगे और आगे के लिए दिक्कतें बढ़ेंगी नहीं। और फिर दोबारा मैं रिपीट करता हूँ, ऑन स्पॉट ट्रीटमेंट और प्रॉपर मेडिकल फॉस्टर जो कि प्रॉपर डॉक्टर के साथ होता है, उन पे फोकस कीजिए। ये फ्यूचर है, आने वाले एनिमल वेलफेयर का फ्यूचर है दोस्तों, क्योंकि आगे जितने भी ये शेल्टर्स बड़े बड़े हैं, आप देखो Sanjay Gandhi animal care centre, Friendicoes और भी काफी सारे जो ऐसे शेल्टर्स थे वो कन्वर्ट हो गए हैं मेडिकल फैसिलिटीज में। अच्छे डॉक्टर हैं उनके पास, वो अब परमानेंट डॉग कोई नहीं लेता, वो सिर्फ मेडिकल मतलब सेवाएं देते हैं, डॉग्स को रखते हैं, फॉस्टर करते हैं और रिलीज कर देते हैं। Just treat and release is the future of animal welfare. आशा करता हूं आप मेरी भावना को समझ गए होंगे। फिर दोबारा से कहना चाहता हूं, ऑन स्पॉट ट्रीटमेंट फोकस कीजिए और proper medical foster with proper doctor, आप इसी पे फोकस कीजिएगा अगर रखना भी आपको पड़े तो। बाकी आप थोड़ा अवॉइड कीजिएगा, आप खुद समझदार हैं। आशा करता हूं मेरा पॉइंट आप समझ गए होंगे। धन्यवाद दोस्तों।